हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G eighty two Android mobile phone में आप जो है battery saver setting को आप जो है शेड्यूल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये battery saver setting जो है शेड्यूल करने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको बैटरी का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। बैटरी के इस ऑप्शन पर आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको बैटरी के इस पेज में नीचे की साइड ये आपको बैटरी सेवर का ये ऑप्शन मिलता है, बैटरी सेवर पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको बैटरी सेवर के इस पेज में सेट ए शेड्यूल का ये ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। सेट ए शेड्यूल के इस ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सेट ए शेड्यूल के इस पेज में बेस्ड ऑन परसेंटेज, ये सेकंड ऑप्शन मिलेगा, बेस्ड ऑन परसेंटेज, इसे सिलेक्ट करना है। तो आपका नीचे की साइड में जो है ये पॉइंटर शो हो जाएगा परसेंटेज के साथ। इस पॉइंटर को आपको उंगली से दबाना है और इसे लेफ्ट और राइट आप कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो आप इसे चाहे तो कितने भी आप परसेंट पे रख सकते हैं, जैसे कि पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, ठीक है। और इसे जो है कम से कम पे भी आप रख सकते हैं। तो जो भी मैं यहाँ पर जो है ये पंद्रह परसेंट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और इसे मैं बैक पेज पे जाता हूँ तो देखिए यहाँ पे सेट ए शेड्यूल के नीचे will turn on at fifteen percent यहाँ पे लिखा हुआ है। अब ये सेटिंग जो है आपकी शेड्यूल हो चुकी है, battery saver setting. अब ये सेटिंग जो है शेड्यूल होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की बैटरी जो है वो फिफ्टीन परसेंट पे आ जाएगी, ठीक है, तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो बैटरी सेवर है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, ठीक है। और ऑन होने के बाद जो है आपका कुछ इस तरीके से मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले हो जाएगी, बैकग्राउंड ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। और मान लीजिए कि अगर आपने जो है बैटरी सेवर ऑन होने के बाद जो है अपने मोबाइल फ़ोन को जो है चार्जर से कनेक्ट नहीं किया है और अपने फ़ोन को कंटिन्यू यूज़ करे जा रहे हैं, तो इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन का जो बैटरी सेवर है वो आपकी बैटरी को कंज्यूम होने से बचाता है, यानी कम से कम कंज्यूम होने देता है, ठीक है। तो ज़्यादातर आपकी बैटरी की लाइफ को जो है वो सेव कर लेता है। तो ये सेटिंग मैंने आपको जो है यहाँ पर ये बटन दबाकर आपको इसे इनेबल करके दिखाया था, ऑन करके दिखाया था। आपको ये बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है, जब आप battery saver setting को शेड्यूल कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली काम करेगा, ठीक है। जो भी आप परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे उस परसेंटेज पे आने पर आपकी battery saver setting इनेबल हो जाएगी एवरी डे, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है।